YouTube channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए हम अपनी जो तैयारी कर रहे हैं CTET की हम तैयारी कर रहे हैं, जिसमें हम ओल्ड पेपर अपने देख रहे हैं, जो ऑनलाइन वाले हमारे पेपर हुए थे वे वाले पेपर हम कर रहे हैं। दो जो पेपर हमारे 2021 और 22 में आपके पेपर हुए थे तो वो पेपर हम सारे कर रहे हैं। यहाँ तक हमने जो है एक जनवरी तक सारे पेपर यहाँ पर डिस्कस अपने कर लिए। अब हमारा जो आज का पेपर है ये पेपर है कि जो आपका पेपर 3 जनवरी 2022 में हुआ था। चलिए पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हम जो है क्वेश्चन और सिर्फ आंसर आपको बताते हैं, जिससे अब आपके पास जो टाइम है वो कम बचा है, जिससे आपको जो रिवीजन है वो ज़्यादा अच्छा आपका हो सके। तो क्वेश्चन का आंसर आपको, यानी क्वेश्चन आपने पढ़ा then आपको आंसर मिल गया, तो जो टाइम है वो आपका सेव हो रहा है। सारे ऑप्शन आपको नहीं पढ़ने पड़ रहे, एक ही ऑप्शन, एक क्वेश्चन आपने पढ़ा, क्वेश्चन का आपको पता चल गया कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। अगर आप इसकी बुक खरीदना चाहते हो तो आप बुक भी आप ले सकते हो, तीनों वॉल्यूम आपके लिए अवेलेबल है। तो आप जो साइट का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, वहाँ से आप परचेज कर सकते हो बुक। तो पहला क्वेश्चन आता है कि समकालीन विचारधाराओं के अनुसार बाल विकास की प्रक्रिया तो कैसी होगी कि बहुआयामी है, क्योंकि बच्चे विभिन्न प्रकार के संदर्भों में पलते बढ़ते हैं। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन है कि विकास का डैश सिद्धांत बताता है कि गामक कौशलों का विकास शरीर के मध्य से आरंभ होकर शरीर के सिरों की ओर बढ़ता है, तो ये हो जाएगा अधोगामी। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है कि विकास की किस अवस्था में बच्चे कल्पनाशीलता वाले खेल में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं, तो प्रारंभिक बाल्यावस्था है। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया आपका कि निम्न में से कौन सी बच्चों के समाजीकरण की द्वितीय संस्था होती है, तो द्वितीय यानी सेकंड संस्था इसमें पूछी गई है, द्वितीय संस्था इसमें आपकी पूछी गई है। तो द्वितीय संस्था है सोशलाइजेशन की। प्राइमरी क्या होता है, परिवार आपका होता है। दूसरी आपकी इसमें पूछी गई है, तो दूसरी इसमें कौन कौन सी आपकी होती है, तो इसमें आपका दूसरी जो है तो फैमिली आपकी होगी, दूसरी इसमें मीडिया, धार्मिक और विद्यालय आपका दिया गया है। तो इसका इसमें कोई सा भी देखिए यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है, जो आयोग है उसने कोई सा भी ऑप्शन आपका नहीं दिया गया है, क्योंकि बिल्कुल आपको उत्तर जो है बिल्कुल आपको सही पढ़ाया जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है कि रुचि को तीन पेंसिलें दिखाई जाती है, दिखाई जाती है। वह देखते हैं कि पेंसिल क्या पेंसिल ख से बड़ी है और पेंसिल ख पेंसिल ग से बड़ी है। जब रुचि यह निष्कर्ष निकालते हैं कि क ग से बड़ी है तो वह जीन पियाजे के किस संज्ञानात्मक विकास की विशेषता को दर्शाती है, तो सकर्मक अनुमान को। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन है जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार मूर्त संक्रियात्मक चरण में बालक निम्न में से क्या कर पाने के योग्य होता है? प्रतिवर्तन, ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा चरण लॉरेंस कोलबर्ग द्वारा दिए गए नैतिक विकास के सिद्धांत में शामिल नहीं है? तो कौन सा शामिल नहीं है? अपारंपरिक चरण, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एट है कि एक अध्यापिका अपनी कक्षा के लिए लेव वाइगोत्स्की के सामाजिक संरचनावादी सिद्धांतों पर आधारित शिक्षण अधिगम प्रक्रिया तैयार करना चाहती है, उसे निम्न में से किसके प्रयोग से बचना चाहिए? तो किसके प्रयोग से बचना चाहिए? अधिगम के आकलन के लिए मानकीकृत परीक्षाओं का इस्तेमाल, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन, लेव वाइगोत्स्की ने अपने सामाजिक संरचनावाद सिद्धांत में निम्न में से किसे विद्यार्थियों में अधिगम को सुसाध्य करने हेतु उपयुक्त बताया है? तो वो हो जाएगा सहकर्मी सहयोगिता, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, किसी प्रगतिवादी कक्षा के बारे में एक अध्यापिका का क्या विश्वास होना चाहिए? तो क्या विश्वास होगा कि कक्षा में विद्यार्थी अपने साथ विविध प्रकार के समृद्ध अनुभव लाते हैं, ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन, किस विचारक ने इस बात को नकारा है कि बुद्धि एकल इकाई है और कई पृथक स्वतंत्र बुद्धियों का सिद्धांत प्रतिपादित किया है? तो वो हो जाएगा Howard Gardner, option B right है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व, खिलौने के रूप में गुड़िया मिलने पर रोहन की प्रतिक्रिया थी, मुझे यह खिलौना पसंद नहीं है क्योंकि लड़के गुड़िया से नहीं खेलते, यह किसका उदाहरण है? तो ये एग्जाम्पल है किसका होगा? जेंडर रूढ़िवादी का, रूढ़िवादिता, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट आता है थर्टीन क्वेश्चन, एक शिक्षक एक महीने की अवधि के अंतराल में विद्यार्थियों को निबंध लेखन के लिए कई ड्राफ्ट लिखने के लिए सहयोग देता है। यदि यह शिक्षक प्रत्येक विद्यार्थी के सभी ड्राफ्ट को ध्यान में रखता है और उन सभी ड्राफ्ट पर काम करने की प्रक्रिया को भी मान्यता देता है, तो इस प्रकार के मूल्यांकन को क्या कहेंगे? तो रचनात्मक कहते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि एक बहुभाषीय कक्षा में शिक्षक को तो क्या बोला जाता है? भाषाओं की विविधता के बारे में जागरूकता लानी चाहिए और विद्यार्थियों को पसंद अनुसार भाषा के इस्तेमाल की अनुमति देनी चाहिए, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति यानी एनईपी ट्वेंटी ट्वेंटी के अनुसार शिक्षा को, तो शिक्षक को क्या करना चाहिए ये इसमें पूछा गया है। पहला ऑप्शन है कि केवल पूर्व निर्धारित विषय वस्तु पर केंद्रित होना चाहिए, बी समस्या समाधान पर केंद्रित होना चाहिए, सी अधिगमकर्ताओं में समालोचनात्मक चिंता का विकास करना चाहिए, डी अन्वेषण निर्धारित और खोज आधारित होना चाहिए। तो इसमें भी आपका कोई सा भी ऑप्शन यहाँ पर आपको करेक्ट नहीं दिया गया है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, पाठ्यक्रम को जल्दी पूरा करने के लिए एक शिक्षिका हमेशा अपनी पसंद के कुछ बच्चों से उत्तर पूछ लेती है, शिक्षक द्वारा किया गया यह कार्य तो ये कहलाता है विद्यार्थियों को समान अवसर की उपलब्धता से वंचित करता है। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट सेवनटीन क्वेश्चन है कि गुणज वैकल्य से जूझते छात्र के समावेशन हेतु निम्न में से क्या महत्वपूर्ण है? तो महत्वपूर्ण यहाँ पर पूछा गया है, तो क्या होगा कि विद्यार्थी को दृश्य आधारित परिकलन, कैलकुलेटर और गणित संबंधी परियोजना उपलब्ध करवाना। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन, एक दृष्टिबाधिता वाले विद्यार्थी के लिए निम्न में से कौन सी सामग्री लाभदायक नहीं होगी? तो छोटे अक्षरों वाली पुस्तकें, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट नाइनटीन क्वेश्चन है, कथन है और कथन आर आपको दिया गया है। कथन यह है कि भाषा शिक्षण के दौरान एक अध्यापिका को लिखित सामग्री के साथ साथ श्रवण पुस्तिका भी उपलब्ध करवानी चाहिए। तर्क है प्रस्तुतिकरण के विविध विकल्प विभिन्न अधिगमकर्ताओं की जरूरत को पूरा कर पाते हैं, जैसे कि पठन विकारों से जूझते विद्यार्थी। तो यहाँ पर सही विकल्प आपको चुनना है, कौन सा ऑप्शन यहाँ पर आपका सही होगा? तो यहाँ पर अभिकथन और असर्शन दोनों सही आपके, यानी अभिकथन और जो तर्क है दोनों के दोनों सही है, आर एक ही सही व्याख्या करता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि एक सर्जनात्मक बालक को निम्न में से कौन से गुण मौजूद होंगे? तो पहला अपसारी चिंतन बिल्कुल सही, दूसरा अभिसारी चिंतन रोंग, तीसरा अमूर्त चिंतन की योग्यता बिल्कुल सही, डी नवीन आमुख उत्पादन की योग्यता ये भी सही। तो पहला, तीसरा और चौथा सही होगा, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी वन कि कथन ए है कक्षा में मूल्यांकन के लिए शिक्षकों का विविध विधियों का प्रयोग करना चाहिए। कारण आर एक कक्षा में बच्चे की सफलता और असफलता को केवल पेपर पेंसिल परीक्षा के द्वारा ही सही और पूर्ण रूप नहीं निर्धारित किया जा सकता है। तो इसमें आपको कौन सा आपको ऑप्शन आपका सही होगा? ए और आर दोनों सही है और आर एक ही सही व्याख्या करता है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, किसी संप्रत्यय को पढ़ाने के लिए एक विभिन्न उदाहरण प्रस्तुत करती है और उसके बाद विद्यार्थियों को उन उदाहरणों द्वारा एकत्रित जानकारी के आधार पर नियम आधारित निर्धारित करने को कहती है। इस क्रिया में अध्यापिका किस अभिगम का इस्तेमाल कर रही है? तो वो हो जाएगा आगमनात्मक, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन, कक्षा नियमन में विद्यार्थियों की सहकारिता हेतु एक अध्यापक को क्या करना चाहिए? जो एक अध्यापक होता है उसको क्या करना चाहिए? मापदंडों और नियमों को स्थापित करते समय विद्यार्थियों की सहभागिता, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, तो इसमें पूछा गया है कि वह विकल्प आपको चुनना है जो उन संदर्भों का सही चुनाव करता है जिनमें बच्चों के लिए अधिगम हो पाता है। तो वो कौन सा होगा? जैसे पहला है खेलकूद बिल्कुल सही, घर बिल्कुल सही और कक्षा कक्ष ये भी सही। तो सी ऑप्शन आपका सही होगा, पहला दूसरा तीसरा तीनों के तीनों आपके सही है। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी तकनीकें छात्रों में समस्या समाधान कौशलों के विकास हेतु प्रभावशाली नहीं है? तो वो है कि हर समस्या के लिए एक ही जैसी पूर्व निर्धारित चरण दर प्रक्रिया के इस्तेमाल पर बल देना, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 26, निम्न में से कौन सा एक संरचनावादी कक्षा का अभिलक्षण है? तो अभिलक्षण क्या है कि कक्षा कक्ष में बच्चों के पिछले अनुभवों का उपयोग नए ज्ञान की रचना के लिए किया जाता है। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट आता है 27 क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी विचारधारा बच्चों के अधिगम में अवरोधक है? तो कौन सी अवरोधक हो, अवरोधक होगी? अधिगमकर्ताओं के लिए त्रुटियां करना एक लज्जाजनक कार्य है। ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है 28 कि निम्न में से कौन सा बाह्य अभिप्रेरणा का एक उदाहरण है, एग्जाम्पल है। तो कौन सा होगा? तो एग्जाम्पल है कि नगद इनाम पाने हेतु रेयान एक परियोजना के लिए विभिन्न स्रोतों से खोज करता है। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है 29 क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान तनाव ने विद्यार्थियों के प्रदर्शन को नकारात्मक रूप से प्रभावित किया है। यह निम्नलिखित में से किस प्रकार के संबंध को स्पष्ट करता है? तो वो हो जाएगा संज्ञान और संवेग। ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट थर्टी क्वेश्चन है, अधिगम अधिक सार्थक और प्रभावशाली होता है अगर वह मुख्यतः डैश हो, तो कैसा हो? स्वनिर्देशित। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, यानी मैथ के क्वेश्चन यहाँ पर आता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि तीन विद्यार्थियों के समूह में गणित पढ़ने से पहले और बाद में प्राप्त अंकों को यह तालिका दर्शाता है। तो ये टेबल आपको दी गई है जिसमें नाम है समूह में पढ़ने के पहले अंक सौ में से, तो समूह के पढ़ने यानी बाद में जो अंक दिए जाते हैं सौ में से ये आपको दिया गया। मानसी के सड़सठ, सेवेंटी नाइन, फिफ्टी फोर, सिक्सटी और फैसल जो है उसके सिक्सटी थ्री और सेवेंटी फोर आपके आए हैं। तो तीनों विद्यार्थियों द्वारा मिलकर प्राप्त प्रकार से प्रत्येक प्रकार से किए गए अध्ययन के लगभग औसत अंक क्या होगा? तो इकसठ पॉइंट इकसठ यह आपका इकसठ होगा, तैंतीस होगा और इकहत्तर आपका होगा। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है थर्टी टू, निम्नलिखित अक्षरों के किस समूह में क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर दोनों प्रकार की सममित रेखाएं हैं? तो सिमेट्री लाइन कौन कौन सी है? इसमें एक्स एच और है, तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है थर्टी थ्री क्वेश्चन, राकेश और सानिया आपस में चर्चा कर रहे हैं। राकेश कहता है त्रिज्या व्यास की दोगुनी है और सानिया कहती है त्रिज्या व्यास की आधी होती है। निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा सही है? तो सही कौन सा है कि सानिया सही है और राकेश गलत है। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है थर्टी फोर क्वेश्चन कि अरीबा अंग्रेजी अक्षरों और गणितीय अंकों के कोण अंकों में कोण ढूंढती है, निम्नलिखित में से किस समूह में उसे केवल समकोण मिलेंगे? तो समकोण किस में मिले? H five three, option C right होगा। नेक्स्ट आता है थर्टी फाइव क्वेश्चन, किसी संख्या के गुणनखंड डैश होते हैं, तो कैसे गुणनखंड होते हैं? संख्या के बराबर या उससे कम, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स क्वेश्चन, वैनू को 25 सितंबर 2021 के दिन घर में सफाई करते समय अपना जन्म प्रमाण पत्र मिला। उसने देखा कि उसकी जन्मतिथि प्रमाण पत्र में 5 दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे लिखी थी। जब वैनू को प्रमाण पत्र मिला तो उसकी आयु लगभग कितनी थी? तो कितनी होगी? 25 वर्ष नौ सही एक बटे दो महीना, यानी ऑप्शन बी इसमें राइट होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, पांच व्यक्तियों की लंबाई नीचे दी गई है, तो जिसमें दी गई है एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, एक सौ इकसठ सेंटीमीटर, एक सौ छप्पन सेंटीमीटर, एक सौ उनसठ सेंटीमीटर और एक सौ बासठ सेंटीमीटर। इन्हें लंबाई का योग मीटर में क्या होगा? तो मीटर में योग इसमें पूछा गया है तो आठ मीटर एक सेंटीमीटर होगा, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट, सत्रह सौ उनतीस को रामानुजन संख्या कहा जाता है क्योंकि यह एक से छोटी संख्या है जिसे दो अलग तरीकों से दो संख्याओं के घरों योग द्वारा दर्शाया जा सकता है। निम्नलिखित में से संख्या कौन से युग्मों के धनों से यह संख्या प्राप्त होगी? तो किससे प्राप्त होगी? एक, बारह और दस, नौ से, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट थर्टी नाइन क्वेश्चन है, तीन मित्र क्रमशः बीस मिनट, तीस मिनट, पैंतालीस मिनट के अंतर पर अपने मोबाइल फोन पर संदेश प्राप्त करते हैं। उन्हें संदेश निर्धारित समय पर एक साथ प्राप्त होना शुरू हुआ। वे कितने समय के बाद पुनः एक साथ संदेश प्राप्त करेंगे? तो कितना? तीन घंटे, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट फोर्टी क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न क्रमशः है, जैसे तीन बटे चार, छः बटे सात, एक बटे दो, दो बटे तीन, चार बटे पाँच और पाँच बटे छः। तो इसमें सही क्या होगा? छः बटे सात और एक बटे दो, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है फोर्टी वन क्वेश्चन है कि पैटर्न को देखिए तथा डैश पर संख्या आपको लिखनी है। तो कैसे? जैसे एक बटे तीन दिया गया है आपका, एक बटे चार हो गया, एक बटे तीन यानी एक बटे जो आपका दिया गया इसमें कि इसमें आपका है तो इस आगे आपको दिया गया है one plus three plus five nine, one plus three five, one plus three plus five plus seven sixteen है और वन प्लस थ्री फाइव प्लस ये आपका यानी टोटल यहाँ पर आपको दिया गया। तो यहाँ पर जो टोटल आएगा वो कितना आपका आएगा? वो आता है इक्यासी, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अगला क्वेश्चन है,
इसमें तो मैं हज़ार रुपये लम्मा। ले और दे ठीक है।
नहीं बोल ले, ले बोल इसमें अंतु से ना खराब। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, विभिन्न स्टेशनरी लेखन सामग्री वस्तुओं की दरें नीचे आपको दी गई है। जैसे लेखन सामग्री और उनका मूल्य है तो पेंसिलों का एक पैकेट बाईस रुपये का है, कलम का एक पैकेट सैंतीस रुपये पाँच पैसे का है, एक रबड़ है तीन रुपये पचास पैसे, एक शार्पनर है चार रुपये पचास पैसे, पेस्टल जो कागज़ सीट का एक पैकेट आता है वो अड़तालीस रुपये का है और एक रेखनी यानी रूलर दस रुपये का आपका दिया गया है। तो इसमें हरप्रीत ने एक पैकेट पेंसिल, दो पैकेट कलम, तीन रबड़, एक शार्पनर, पेस्टल सीट के दो पैकेट और एक रेखनी खरीदी, उसको कितनी राशि अदा करनी पड़ेगी? तो कितनी राशि देनी पड़ेगी? दो सौ अट्ठारह रुपये, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है फोर्टी थ्री क्वेश्चन है कि सौ ग्यारह को एक सौ एक से भाग देने पर क्या शेषफल प्राप्त होगा? तो कौन सा जो शेषफल होता है यानी जो रिमाइंडर है वो कितना प्राप्त होगा? बारह प्राप्त होगा, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट फोर्टी फोर क्वेश्चन है, वह न्यूनतम संख्या चुनिए जो एक पूर्ण वर्ग है और प्रत्येक संख्या सोलह, बीस और चौबीस से भाग हो जाती है, तो वो हो जाएगा छत्तीस सौ, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट फोर्टी फाइव क्वेश्चन है, अठहत्तर, तिरसठ, चौसठ में दोनों छह के स्थानीय मानों का गुणनफल है, तो गुणनफल क्या है ये आपको बताना है। तो गुणनफल हो जाएगा इसमें तीन लाख साठ हजार। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स, एक गणित की अध्यापिका ने अपनी कक्षा के समक्ष निम्न प्रश्न रखा। चार अंकों यानी सात आठ छह चार को लीजिए, इसे इस तरह से चार अंकों वाली सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या बनाइए कि कोई भी अंक उनमें दोबारा ना आए, अर्थात किसी भी अंक की पुनरावृत्ति ना हो। छात्रों के विविध जवाबों के बाद वे छात्रों से पूछते हैं, आपने जो दो जो दो संख्याएं बनाई है उनमें अंकों के क्रम के बारे में सोचिए, क्या आप बता सकते हैं कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या कैसे बनी? अपनी क्रियाविधि को लिखिए। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन उपयुक्त के संदर्भ में अति उपयुक्त होगा? तो कौन सा कथन यहाँ पर आता है कि शिक्षिका छात्रों द्वारा दिए गए उत्तरों में सम्मिलित उनकी चिंतन प्रक्रिया को समझना चाहती है। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट 47 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रचनात्मक आकलन के लिए प्रयोग नहीं होता? तो वो है सत्रांत परीक्षा। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट 48 क्वेश्चन है, एक गणित के अध्यापक अपने छात्रों के समक्ष निम्नलिखित इबारती सवाल यानी शब्द समस्या रखते हैं। समाचार पत्र की एक प्रतिमा प्रति में बारह बारह पन्ने हैं, हर रोज दस हजार दस हजार पाँच सौ प्रतियां छपती है, कितने कुल पन्ने हर रोज छपते हैं? एक छात्र जवाब देता है कि उत्तर है कि एक लाख पच्चीस हजार से एक लाख तीस हजार के बीच होगा। तो निम्नलिखित में से कौन सा कथन उपयुक्त के संदर्भ में सही है? तो कौन सा सही होगा कि अनुमान रोजमर्रा के गणित में इस्तेमाल होता है, अतः शिक्षक को छात्र के अनुमानित उत्तर के लगभग सटीक होने की प्रशंसा करनी चाहिए। ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 49 कि राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा एनसीएफ 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा कथन गणित सीखने के संदर्भ में कक्षा के भावी परिवेश की परिकल्पना दृष्टि को निरूपित करता है? तो कौन निरूपित करेगा ये आपसे पूछा गया है। तो इसमें है पहला आता है कि छात्र समूह में काम कर रहे हैं और वास्तविक जीवन की परिस्थितियों के साथ संबंध जोड़ते हुए प्रश्नों को हल करने के लिए विभिन्न रणनीतियां खोज रहे हैं, बिल्कुल सही है। दूसरा, छात्र पाठ्य पुस्तक के अभ्यासों को हल कर रहे हैं जो शिक्षक द्वारा हल किए गए उदाहरणों पर आधारित है, रोंग। सी थर्ड है कि शिक्षक अधिगम की प्रक्रिया पर मनन कर रहे हैं और गलतियों को अधिगम के अवसरों के तौर पर देख रहे हैं, ये भी आप, ये आपका सही होगा। तो पहला और तीसरा इसमें आपका बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा, ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है। इसमें पूछा गया है कि एक प्राथमिक स्कूल की गणित की अध्यापिका चाहती है कि उनके छात्र दैनिक जीवन में सूचना को सुव्यवस्थित करने, निरूपित करने और अर्थ निकालने के लिए आंकड़ों के प्रबंधन की प्रशंसा करें। निम्नलिखित में से कौन सा अध्यापिका को अधिगम के परिणामों को प्राप्त करने में सहायता करेगा? तो वो है कि विविध रेल समस्या सारणी का समाचार पत्रों में प्रकाशित सर्वेक्षणों आदि का उपयोग करना। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट 51 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति प्राथमिक कक्षा में भिन्न की संकल्पना को प्रस्तुत करने के लिए अति उपयुक्त है? तो अति उपयुक्त क्या होगी? अति उपयुक्त है कि वृत्तों और आयताकार पहियों के सम्मित कटआउट्स के साथ भिन्नों को निरूपित करने के लिए कागज मोड़ने की गतिविधियों का प्रयोग करना। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट 52 क्वेश्चन है।
कि गणित की अपनी शब्द और चिन्हों की भाषा है जो छात्रों की दैनिक भाषा से बहुत दूर है। दिए गए कथन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा अति उपयुक्त होगा? तो शिक्षक को गणितीय समस्याओं को संदर्भित करना चाहिए और गणित को विद्यार्थियों के जीवन अनुभवों का भाग बनाना चाहिए। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है 53 क्वेश्चन, एक पांचवी कक्षा की छात्रा द्विम आकृतियां का उनके गुण के आधार पर श्रेणियों में वर्गीकरण पर कर पाती है। ज्यामितीय विकास की वैन हेले सिद्धांत के अनुसार वह छात्रा ज्यामितीय विवेचन के डैश स्तर पर है। तो कौन से स्तर पर होगी? विश्लेषण स्तर पर है। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट 54 क्वेश्चन है, एक प्राथमिक कक्षा के गणित के अध्यापक अपने छात्रों के समक्ष निम्नलिखित शब्द समस्या इबारती प्रश्न रखते हैं। समीना नौ बजने में दस मिनट पर सोने जाती है। कृति समीना के बीस मिनट बाद सोने जाती है। कृति किस समय पर सोने गई? तो एक छात्र ने जवाब दिया बीस। उसने समझाया प्रश्न में कहा गया है कि कृति बीस मिनट बाद बिस्तर पर गई, तो उत्तर जवाब बीस ही होगा। तो न्यूमैन के अनुसार छात्र द्वारा दिया गया उत्तर उदाहरण है, तो ये किसका एग्जाम्पल होगा? अवबोध या अर्थबोध की त्रुटि का, एरर का। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट 55 क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 बल देता है कि स्कूल गणित गतिविधि आधारित हो, ऐसा है क्योंकि क्यों आधारित हो? तो इसमें पहला पॉइंट आता है कि यह विद्यार्थियों को आजीविका कमाने के कौशल के विकास में सहायता करता है। सेकंड, यह विद्यार्थियों को गणित में अर्थपूर्ण समस्याओं को हल करने सुलझाने के लिए प्रोत्साहित करता है। थर्ड, गणित में अमूर्त संकल्पनाओं को समझने के लिए अमूर्त मूल जो अनुभव उपलब्ध कराता है। चौथा है कि यह प्राथमिक कक्षाओं में बच्चों को मनोरंजन का समय उपलब्ध कराता है। तो सही ऑप्शन आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, कौन कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही होगी। तो सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट 56 क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 56 है कि इसमें पूछा गया है कि गणितीय दुश्चिंता से ग्रस्त छात्रों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा ऐसे आकलन का के साधन उपयुक्त है? पहला मानक संदर्भित आकलन, रोंग। बी दूसरा है सहयोगात्मक अधिगम परियोजना, बिल्कुल सही। सी थर्ड है योगात्मक आकलन, गलत। चौथा है रचनात्मक आकलन, बिल्कुल सही। तो दूसरा और चौथा सही आपका होगा। क्वेश्चन 56 में राइट क्या है? ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट 57 क्वेश्चन है कि गणित की कक्षा में एक छात्र योग पर समस्याओं को हल करने के लिए निम्नलिखित तरीकों से उंगलियां पर गिनता है, जैसे तीन प्लस नौ कैसे होगा, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह और नौ प्लस तीन है दस ग्यारह बारह। तो विद्यार्थी द्वारा उपयोग की गई प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन अति उपयुक्त है? तो कौन सी स्टेटमेंट उपयुक्त होगी कि छात्र योग पर आधारित समस्या समाधान के योग के क्रम विनिमय नियम का इस्तेमाल नहीं कर पा रहा है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 58, निम्नलिखित में से कौन सी गणित में समस्या समाधान की रणनीति नहीं है? तो वो है कि रटकर याद करना या स्मरण करना, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 59, एक गणित के अध्यापक अपने छात्रों के समक्ष एक प्रश्न रखते प्रस्तुत करते हैं, पूर्णांकों का एक जोड़ा लिखिए जिसका जोड़ा जोड़ योगफल ऋणात्मक पूर्णांक है। तो उपयुक्त प्रश्न डैश का उदाहरण है। तो किसका वो एग्जाम्पल होगा? खुले सिरे वाले प्रश्न का, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट सिक्सटी क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए। गणित में हम प्रत्यक्ष वस्तुओं से धन पूर्णांकों के समुच्चय के अमूर्त रूप को समझते हैं। इस समुच्चय में हम शून्य सम्मिलित करते हैं और पूर्णांकों का समुच्चय प्राप्त होता है। इस समुच्चय में हमने ऋणात्मक संख्याओं को सम्मिलित किया। पूर्णांक समुच्चयों को जो समुच्चय है उनको पाने के लिए पूर्णांकों में हमने धनात्मक और ऋणात्मक मित्रों भिन्नों को जोड़ा। परिमेय संख्या का समुच्चय पाने के लिए उपयुक्त कथन इसे प्रतिबिंबित करता है। तो किसको प्रतिबिंबित करेगा? कि गणित के पदानुक्रमिक स्वभाव को, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट अब आता है ईवीएस का सेक्शन, यानी पर्यावरण अध्ययन आपका है। तो इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के बारे में हम यहाँ पढ़ेंगे, जिसमें ये सेक्शन भी आपका थर्टी मार्क्स का आपका आता है। तो चलिए पहला क्वेश्चन है सिक्सटी वन कि निम्नलिखित में से कौन से जानवर का आगे का दांत, यानी जो आगे का जो दांत होता है उसकी पूरी जिंदगी बढ़ता रहता है। तो कौन सा जानवर है? गिलहरी का, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट सिक्सटी टू क्वेश्चन है, नीचे दिए गए विकल्पों में से मधुमक्खी की सर्वाधिक उपयुक्त विशेषताएं पहचाननी है। तो पहला है कि केवल रानी मक्खी ही अंडे देती है। यहाँ पर पहला आता है कि केवल जो रानी मक्खी है वही अंडे देती है, बिल्कुल सही है। दूसरा, नर मक्खी की कार्यकर्ता के रूप में कोई विशेष भूमिका नहीं है, ये भी ठीक है। तीसरा, सभी मादा जो है मक्खी अंडे देती है, गलत। चौथा है आपका कि कार्यकर्ता मक्खी जो होती है वो भोजन को खोजती है और उसे छत्ते में लेकर आती है, ये भी आपका सही है। तो तीसरी स्टेटमेंट को छोड़कर बाकी तीनों आपकी स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट सिक्सटी थ्री क्वेश्चन है कि वे व्यक्ति जो वनों में कम से कम 25 वर्षों से रह रहे हैं उनका वन भूमि और उसमें होने वाली उपज पर अधिकार हो जाता है, यह एक्ट लिया गया है। तो ये जो एक्ट है किससे लिया गया है? ये एक्ट है वन एक्ट के अधिकार 2007 से, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट सिक्सटी फोर क्वेश्चन है, जूम की जो खेती होती है तो जूम खेती है काट और दग्ध खेती, ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट सिक्सटी फाइव क्वेश्चन है कि रोनाल्ड रोस को उन्नीस सौ दो में चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार डैश में डैश शोध करने के लिए मिला। तो कैसे? यानी मलेरिया मच्छर से फैलता है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन है, सिंकोना पेड़ के किस भाग का उपयोग मलेरिया के उपचार के लिए किया जाता है? तो छाल का, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट सिक्सटी सेवन क्वेश्चन है कि सांप के जहरीले दांतों को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? विषदंत कहा जाता है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट सिक्सटी एट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत में मिलने वाला कौन सा सांप जहरीला नहीं है? तो जहरीला जो नहीं है वो है भारतीय सैल अजगर यानी पाइथन, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट सिक्सटी नाइन क्वेश्चन है, वर्मिंग कंपोस्टिंग एक विधि है जिसमें खाद बनाने में डैश उपयोग होता है। तो क्या होगा? यानी जो केंचुए होते हैं, अर्थवॉर्म जो है ये आपके उपयोग में आते हैं, ऑप्शन सी राइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी जो पश्मीना ऊन है वो किस जानवर से मिलती है? तो वो जानवर है बकरी, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट 71 क्वेश्चन है, अधूरे जल अधूरे जल जीवाश्मी ईंधन से फैलते हैं। तो अधूरे जो जले होते हैं वो किससे फैल रहे हैं? यानी जो जीवाश्मी ईंधन आपका होता है उससे फैलता है, तो वो है सीओ, यानी ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट 72 क्वेश्चन है कि पौधों में पानी देने के लिए प्रयुक्त तकनीक जिसमें संकीर्ण नलियों से पानी सीधा पौधे के आधार में दिया जाता है तो जो कहलाती है, तो वो क्या कहलाएगी? ड्रिप सिंचाई आपकी कहलाती है, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट 73 क्वेश्चन है, निम्न पौधों में से कौन सा पौधा कीटों को जाल में फंसाता है और खा जाता है? वो है घटपर्णी का पौधा, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट 74 क्वेश्चन है, वर्षा के पानी को भविष्य में उपयोग करने के लिए संचित करना डैश कहलाता है। तो वो क्या कहलाता है? वर्षा के पानी का संचयन, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट आता है 75 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से रोग मच्छरों से फैलते हैं? तो कौन कौन सा रोग है जो मच्छर से आपका फैलता है? पहला मलेरिया, बिल्कुल सही आपका है। दूसरा है निमोनिया, रोग। तीसरा डेंगू, ये भी सही है। चौथा चिकनगुनिया, ये भी आपका सही है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 76, विद्यार्थी केंद्रित कक्षा विद्यार्थियों के सीखने के लिए सहायक वातावरण सुनिश्चित करती है। निम्न में से कौन सा इसी बात को प्रस्तावित करता है? तो कौन यहाँ इस बात को प्रस्तावित करता है? तो वो है कि शिक्षक ऐसे सीखने की परिस्थिति उपलब्ध कराता है जो विद्यार्थियों को अवसर देती है कि वे अवलोकन करें, खोज अन्वेषण करें, प्रश्न करें, प्रयोग करें तथा विभिन्न प्रत्ययों की समझ विकसित करें। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट आता है 77 क्वेश्चन की कक्षा पाँच के अध्याय दीवार के उस पार में एक शिक्षक आरिफ अपने छात्रों से जो खेल वो खेलते हैं उनके अनुभव साझा करने को कहते हैं। निम्न में से कौन सा उसके प्रयास को सबसे ज़्यादा स्पष्ट करेगा? तो कौन करता है? कुछ मुद्दों की समझ का विकास, जैसे कि लड़के व लड़कियों के लिए एक जैसे खेल, सभी के लिए समान अवसर तथा टीम भावना। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट है 78 क्वेश्चन, तो निम्न में से कौन सी विधि प्राथमिक कक्षाओं में ईवीएस की समझ के लिए सबसे उपयुक्त है? जांच आधारित शिक्षण, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 79 कि ईवीएस के शिक्षण में क्षेत्रीय भ्रमण महत्वपूर्ण है। निम्न में से कौन सा विकल्प इस प्रकार के भ्रमण के लिए सही है? तो पूर्व योजना तथा प्रतिपुष्टि क्रियाकलाप के साथ स्कूल के नजदीक किसी स्थान पर जाना, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है 80 क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 80 है, इसमें पूछा गया आपका कि एक ईवीएस की कक्षा को एक खुश खुशगवार कक्षा होना चाहिए, इस संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही होगा? तो अवलोकन, अन्वेषण, प्रश्न पूछना एवं क्रियाकलाप करना यानी एक्सपेरिमेंट करना, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट है 81 क्वेश्चन कि बच्चों में विश्लेषणात्मक विचार विकसित करने के लिए वंश वृक्ष एक उपयोगी उपकरण है। यह अनेक पीढ़ियों से परिवार के सदस्यों के आपसी संबंधों के बारे में है, ऑप्शन डी राइट है। नेक्स्ट 82 क्वेश्चन है, ईवीएस में आकलन का जो संकेतक है वो है चर्चा करना, डिबेट करना, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट 83 क्वेश्चन है।
कि कक्षा थर्ड के विषय में अंचित्रण के अंतर्गत कौन सा क्रियाकलाप छात्रों के लिए सबसे उपयुक्त होगा? उनसे उनके घर से स्कूल का रास्ता अंकित करने को कहना। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट 84 क्वेश्चन है, एक शिक्षक को कक्षा फर्स्ट के विद्यार्थियों को पशु का उप थीम पढ़ाना है, निम्न में से कौन सी युक्ति इस विषय को विद्यार्थियों तक संपादित करने के लिए सबसे उपयुक्त है? तो वो होगी कि विद्यार्थियों को चिड़ियाघर के भ्रमण पर ले जाकर प्रत्यक्ष अनुभव देना। ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट आता है 85 क्वेश्चन है, तो 85 में यहाँ पर आपका पूछा गया है कि डॉक्टर ब्यूमोंट के प्रयोग विद्यार्थियों को वैज्ञानिकों की भूमिका समझने में सहायता करते हैं, नीचे लिखी वैज्ञानिक विधि को उपयुक्त क्रम में व्यवस्थित करना है। तो ये आपको परिणामों को अंकित रिकॉर्ड करना और निष्कर्ष निकालना, फिर है परिकल्पना प्रस्तावित करना, प्रश्न पूछना, अनुमान का परीक्षण करना, अनुमान लगाना और परीक्षण करना। तो इसका जो होगा तो कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन डी आपका बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर एटी कि विद्यार्थियों को जैव विविधता का अनुभव देने के लिए कौन सी युक्ति ठीक है? तो कौन सी युक्ति ठीक होगी? पक्षी अभ्यारण्य में अवलोकन के लिए ले जाना। ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट 87 क्वेश्चन है, आदित्य एक होनहार विद्यार्थी, उसे लगता है कि उसकी कक्षा के शिक्षक उसकी जिज्ञासा की पूर्ति के लिए कार्य करे, उसके शिक्षक को किस प्रकार हस्तक्षेप करने की आवश्यकता है? उसके लिए कुछ विशिष्ट शिक्षण सामग्री का प्रयोग करना। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है 88 क्वेश्चन, इनमें से क्या पर्यावरण अध्ययन का भाग है? तो कौन सा इसमें पर्यावरण अध्ययन का भाग है? विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा से संबंधित मुद्दे सरोकार। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट आता है 89 क्वेश्चन कि धीमी गति से सीखने वाले विद्यार्थियों के लिए पर्यावरण अध्ययन में सीखने सिखाने के लिए नाटक एक उत्तम विद्या मानी जाती है, कौन सा यह से कारण नाटक चुनने के लिए सबसे उचित है? तो सबसे उचित क्या होगा यहाँ पर आपका पूछा गया है। तो पहला है पारंपरिक नाटकीय विधाएं बालक के लिए विषय वस्तु से उसे जोड़ने में सरल है, रॉन्ग। दूसरा है पारस्परिक क्रिया के नाटक उनकी स्मृति में अधिक समय तक रहते हैं, बिल्कुल सही है। सी। थर्ड है धीमी गति में सीखने वाले विद्यार्थी अभिनय पसंद करते हैं, ये भी आपका बिल्कुल सही। तो दूसरा और तीसरा आपका सही होगा, ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 90 है कि पर्यावरण अध्ययन की पाठ्य पुस्तक विद्यार्थियों को को सहायता करती है, तो कौन सहायता करेगी? सभी संसाधनों के द्वारा ज्ञान की रचना करने में, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट आता है जो आपका सेक्शन है यानी हिंदी का सेक्शन आपका है, तो यहाँ पर प्रश्न संख्या 91 से लेकर 99 तक जो क्वेश्चन है पहले आपको गद्यांश से मिलना है। तो चलिए पहला गद्यांश का जो क्वेश्चन आपका बनता है कि उपवास का संबंध किससे है? जो उपवास है उसका संबंध किससे होता है? केवल स्वास्थ्य से। ऑप्शन यहाँ पर जो है यह आपका गलत होगा, यानी केवल स्वास्थ्य आपका नहीं होता। नेक्स्ट है ऑप्शन सी कि धार्मिक अनुष्ठानों तथा स्वास्थ्य दोनों से, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट 92 क्वेश्चन है बदलते मौसम का प्रभाव किस पर पड़ता है? तो वो पड़ता है स्वास्थ्य पर, ऑप्शन ए राइट होगा।
93 क्वेश्चन है, शारीरिक और मानसिक शुद्धता से क्या प्राप्त होता है? तो रोगों से लड़ने की शक्ति, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है 94 क्वेश्चन, रोगों के लौटाने की जो संभावना है वो कब कम हो जाती है? जब बिना भूख के भोजन ना किया जाए, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 95 कि उपवास के दौरान शरीर के पाचन संस्थान को पूर्ण विश्राम मिलता है। रेखांकित वाक्यांश से क्या तात्पर्य है? पाचन अंगों को पूरी तरह आराम मिल जाता है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट है 96 क्वेश्चन, गलत खाद्य पदार्थ ही विजातीय द्रव्य यानी विष का काम करते हैं। यहाँ गलत खाद्य पदार्थ से क्या तात्पर्य है? जो पदार्थ शरीर को हानि पहुंचाते हैं, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है 97 क्वेश्चन कि विजातीय का विलोम शब्द है, तो क्या होता है? सजातीय, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट 98 क्वेश्चन है, दूषित में कौन सा प्रत्यय है? तो प्रत्यय होगा इत, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट 99 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण का उदाहरण है? तो विशेषण का उदाहरण क्या? असली, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट अब आपका 100 से लेके 105 तक जो क्वेश्चन है वो आपके पद्यांश से बनने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 100 कि कविता में किस आदत की बात कही गई है? पते विशेष पर पत्र लिखने की, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट 101 क्वेश्चन है, आदतों को बदल देना कठिन क्यों है? आदतें व्यक्तिगत का अभिन्न हिस्सा होती है, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट 102 क्वेश्चन है, कवि के दोस्त कहाँ रहते हैं? जम्मू में, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट 103 क्वेश्चन है, बुरी तरह भीगा हुआ से तात्पर्य है, चिट्ठी में विस्थापन का दर्द लिखा था, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है 104 क्वेश्चन की कविता में किसका स्वर प्रमुखता से सुना जा सकता है? तो घर वापसी ना होने की पीड़ा का, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट है 105 की कुछ कुछ शब्द युग्म है, तो पुनरुक्त शब्द युग्म है, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है 106 क्वेश्चन की बहुभाषिकता हमारे मस्तिष्क को सकारात्मक रूप से प्रभावित करती है और हमारे संज्ञानात्मक कौशलों को समृद्ध करती है। द्विभाषावाद का यह परिप्रेक्ष्य 20वीं शताब्दी के अधिकांश समय के दौरान द्विभाषा के प्रति विकसित दृष्टिकोणों से सर्वथा भिन्न है। शुरुआती दौर में दूसरी भाषा को किस रूप में जाना जाता था? तो हस्तक्षेप बाधा के रूप में, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है 107 क्वेश्चन की ट्रांस लैंग्वेज से क्या तात्पर्य है? तो ट्रांस लैंग्वेज से क्या तात्पर्य होता है कि पारंपरिक सांस्कृतिक रूप से परिभाषित भाषा की सीमाओं को चुनौती देना, ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है 108 क्वेश्चन की भाषा शिक्षा में रचनात्मकता से क्या तात्पर्य है? तो ऐसी कक्षाई गतिविधि जो नवाचारी है जो और जिसमें बहुत कुछ करने की संभावना है, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है 109 क्वेश्चन, मेरी कक्षा में जो मेरी कक्षा है उसमें सदप नामक विद्यार्थी है, तो वो क्या होगा? उनसे कहीं से अच्छा और हम जैसे शब्द सुने और उनके बारे में जानना चाहते हैं। पाठ्यक्रम की पुस्तक में इसके बारे में कोई व्याख्या नहीं है, मुझे क्या करना चाहिए? तो उस टाइम पर यानी उसको क्या करना चाहिए? बोली जाने वाली भाषा के प्रमाणिक प्रयोग के उदाहरण ढूंढने चाहिए, ऑप्शन बी राइट होगा।
नेक्स्ट है वन वन जीरो कि निम्नलिखित में से कौन सा व्याकरण के पाठ का चरण नहीं है? तो भाषा एक पठन सामग्री के माध्यम से प्रस्तुत की जाती है जिसका विद्यार्थी अभ्यास डील कर सके। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट है वन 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 कि निम्नलिखित में से कौन सी भाषा शिक्षा की अवधारणा नहीं है? तो वो है ध्वनिक। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट वन वन टू है कि नोम चॉम्स्की के इस वाक्य पर ध्यान दीजिए कि रंग रहित हरे विचार शांतिपूर्वक सोते हैं, यह किस तरह के वाक्य का उदाहरण है? तो एग्जाम्पल किसका होगा? तो वो है कि व्याकरणिक दृष्टि से सही बनावट है पर अर्थ की दृष्टि से नहीं है। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है वन वन थ्री परिमाणत इसलिए इससे आगे और हालांकि किसके उदाहरण है? योजक उपकरण के। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट है वन वन फोर क्वेश्चन है, कक्षा में अध्यापक की भाषा के सही उदाहरण की पहचान करिए। तो कृपया समूह में बैठे और यह जो चित्र आपको दिया गया है इस पर अनुच्छेद आपको लिखना है। ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट आता है वन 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 फाइव क्वेश्चन कि वासबैक शब्द संबंधित है कि प्र, किस प्रकार से कोई जांच परीक्षण डैश है तो कैसी होनी चाहिए? तो वो है कि पाठ्य पुस्तकों का संग्रह। ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन वन सिक्स विविध संदर्भों में स्वाभाविक विमर्श में शामिल किया हुआ संग्रह क्या है? तो वो होता है शिक्षार्थियों की परीक्षाओं की तैयारी को प्रभावित करता है। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट वन वन सेवन क्वेश्चन है कि स्टीफन क्रेशन के अनुसार यदि एक शिक्षार्थी आई की अवस्था में जब आई प्लस वन स्तर के किस प्रकार के निवेश से अर्जन संभव है? अबोधगम्य निवेश। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है वन वन एट कि भाषा अर्जन के बारे में क्या सही है? तो क्या सही होगा, क्या सत्य है? तो सत्य है कि स्वाभाविक और अवेचन में अवे अवचेतन में आपका है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन वन नाइन कि भारत में अंग्रेजी की भाषा के संदर्भ में क्या सही है? यह भारत संघ की सह कार्यालयीय भाषा है। ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट है वन ट्वेंटी क्वेश्चन, माध्यमिक स्तर पर भाषा अधिगम में बोधगम्य निवेश क्या है? तो शिक्षार्थी के स्तर से थोड़ा या ऊंचे स्तर की प्रमाणिक पाठ्य सामग्री। ऑप्शन ए राइट होगा। अब आता है नेक्स्ट आपका सेक्शन यानी इंग्लिश। तो इंग्लिश में जो पहले आपको एक पैसेज दिया गया जिसमें 121 से लेके 128 तक जो क्वेश्चन है आपके यहीं से आपका आंसर वहां पर मिलने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन है 121 कि Swami didn't want to go to school because dash, तो he didn't like going to school. Option C right होगा। नेक्स्ट 122 क्वेश्चन है the school had been in existence for, तो ये हो जाएगा more than a century. Option D right है। नेक्स्ट 123 क्वेश्चन है रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो स्टेटमेंट पहली है कि on his way to his school red building Swami was very angry with his father. Second है he wanted the school building to be absolutely destroyed. Third है he was sure that his prayer would be answered. तो इसमें पहला और दूसरा आपका यानी पहली स्टेटमेंट भी गलत है, दूसरी भी गलत है, लेकिन इसमें जो तीसरी स्टेटमेंट आपके वो सही है, तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है 124 question, Swami's relation with his father was, तो वे थे फियरफुल। ऑप्शन बी राइट होगा।
नेक्स्ट 125 क्वेश्चन है, रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो पहली स्टेटमेंट है Swami was anxious to know what his father had written in the letter, बिल्कुल सही है। दूसरी he thought about destroying the letter, ये भी आपकी सही है। तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट ट्रू है, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट 126 क्वेश्चन है, he felt it like an executioner, the underline word is an end. तो एग्जीक्यूटनर की जगह आपका ये कौन सा वर्ड आपका नाउन यानी संज्ञा, ऑप्शन ए बी राइट होगा। नेक्स्ट 127 क्वेश्चन है, Swaminathan wailed para first, the underline word means. तो अंडरलाइन वर्ड का मतलब क्या है यहाँ पर, यानी क्राइड, ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट 128 क्वेश्चन है, he how stubborn his father was, the word stubborn here is used as a an, तो ये होता है एडजेक्टिव, ऑप्शन डी राइट होगा। अब आपका सेकंड पैसेज आ गया जिसमें 129 से लेके 135 तक क्वेश्चन आपके बनने वाले हैं। तो क्वेश्चन का आंसर यहाँ से आपको मिलेगा। पहला क्वेश्चन है कि Ravi feels that he can work more efficiently after, तो cycling on a stationary bike, option C right होगा। नेक्स्ट है 130 क्वेश्चन कि रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहली है इसमें कि people believe that the benefit of cycling can be best achieved by repeating it after every spell of hard work, तो ये आपका गलत हो जाएगा। दूसरा है however there is no scientific proof for the same, तो दूसरी आपकी सही होगी, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है 131 क्वेश्चन कि beneath the blue para four the underline word means the same as, तो राइट आंसर है ट्रबल्स, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट 132 क्वेश्चन है, रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहली स्टेटमेंट है when you start exercise a particular hormone is released which increase your blood glucose level. दूसरी स्टेटमेंट है thus we can say that exercise is not a healthy option, तो इसमें ए जो है आपका गलत होगा, दूसरी आपकी सही होगी, तो ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट आता है 133 question, which of the following is not a benefit of stationary cycling, तो steady heart rate, option D right होगा। 134 क्वेश्चन है depression in para four is used as an, तो ये होता है नाउन यानी ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट 135 क्वेश्चन है trigger para third does not means the same as, तो ये होता है फ्लैशबैक, ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट 136 क्वेश्चन है आ लर्नर सेंटर्ड क्लास, तो takes into consideration prior knowledge and sodium experience of the learner, option D right होगा। नेक्स्ट है 137 question, what is inclusion in English in, जो इंक्लूजन है यानी जो समावेश इन इंग्लिश लैंग्वेज एजुकेशन, कौन सी लैंग्वेज यानी जो भाषा शिक्षा आपका, तो इसमें हो जाएगा कि it involves a transformed view of language teaching incorporating a social और इंटरैक्टिव पर्सपेक्टिव, ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट 138 क्वेश्चन है कि reflection in language teacher education, तो includes aspect of evaluation and problem solving leading to new insight and understanding, option B right होगा।
नेक्स्ट है 139 क्वेश्चन है कि Shoaib used a reading passage to teach past perfect tense. He gave example, explained the rules to student and practices the structure. Student are still not doing Jan well on practice activities. Suggestion for Shoaib and provided below, choose the one that not fit. तो कौन सा फिट नहीं है? Bring out the recording to class and ask them to listen to it repeatedly. Option C right होगा। नेक्स्ट है 140 क्वेश्चन कि which of the following statement is regarding text based grammar lesson is incorrect? तो इसमें आएगा कि these lesson involve explicit grammar teaching and describe the rules for learners. Option D right होगा, ऑप्शन डी करेक्ट है। नेक्स्ट 141 क्वेश्चन है which of the following is not a concept from language education? Brain lesson and control. Option C right होगा। नेक्स्ट 140 क्वेश्चन है नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 रिकॉग्नाइज। तो यहाँ पर आएगा multilingualism and the power of languages as essential for learning in school. Option A right है। नेक्स्ट 143 क्वेश्चन है finally moreover in addition to and beside are example of. तो ये हो जाएगा cohesive device. Option A right है। 144 क्वेश्चन है do we know exactly where the action takes place? This question is, तो checking inferential reading. Option B right होगा। नेक्स्ट 145 क्वेश्चन है which of the following is an illustration of assessment for learning? तो weekly assignment. Option D right होगा। नेक्स्ट आता है 146 क्वेश्चन ब्लेंडेड लर्निंग इज। तो ब्लेंडेड लर्निंग है क्या? तो a combination of traditional learning and web based online approach. Option D right है। नेक्स्ट 147 क्वेश्चन है लैंग्वेज अवेयरनेस। तो ये हो जाएगा has cognitive advantages. Option A right है। नेक्स्ट 148 क्वेश्चन है कि input hypothesis purpose that linguistic input that is dash the current stage of linguistic competence is ideal for maximizing learning outcomes. तो ये हो जाएगा one step beyond. Option B right होगा। नेक्स्ट 149 क्वेश्चन है mother tongue based multilingualism is. तो right answer every every learner begins her schooling in her mother tongue home language and moves on to add many more languages in school. Option C right होगा। लास्ट क्वेश्चन है 150 जिसमें पूछा गया है रीड द फॉलोइंग कन्वर्सेशन। तो इसमें पहले आपका है ए, तो इसमें है ए क्या बोल रहा है, तो I want all student with letter A to stand here and all student with letter B to stand there, do you understand? Student silence. तो वन स्टूडेंट बोलता है yes very quietly. Student are reluctant to answer, which of the following reason does not fit? तो right answer student prefer not to talk. Option C right होगा। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन आपका था। जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.